सबको मेरी ओर से जय यीशु मसीह की। आज है तीन दिसंबर और इस थर्ड डे में यानी कि तीसरे दिन में हम बात करेंगे Jesus the sweet water of life के बारे में, उस प्रोफेसी और भविष्यवाणी के बारे में जो पुराने विधान में यीशु मसीह के बारे में पहले से ही की जा चुकी थी। तो जैसे कि कल हमने बात की थी पासोवर फीस्ट के बारे में, यानी कि फसह के त्यौहार के बारे में, जब परमेश्वर ने अपने बड़े बल से, अपनी शक्ति से इसराइलियों को मिस्रियों की गुलामी से छुड़ाया था, लाल समुद्र को सुखाकर। लेकिन आज की जो घटना है, आज की जो भविष्यवाणी है, वो एक घटना के साथ जुड़ी हुई है, एक इंसिडेंस के साथ जुड़ी हुई है और ये इंसिडेंस लाल समुद्र को पार करने के बाद का इंसिडेंस है। जी हाँ, ये घटना तब की है जब इसराइलियों ने मिस्र की गुलामी को छोड़कर लाल समुद्र को पार किया था और शूर नामक जंगल में वो पहुँचे थे। तो इस घटना के बारे में बताने से पहले सबसे पहले मैं चाहूँगी कि हम पवित्र बाइबल में से ही इस वचन को पढ़ें। ये लिखा गया है निर्गमन ग्रंथ अध्याय पंद्रह पद संख्या बाईस से, वर्स 22 ऑनवर्ड्स। अब मूसा इसराइलियों को लाल समुद्र से आगे ले गया और वे शूर नामक उजाड़ प्रदेश में पहुँचे। वे तीन दिन तक ऐसे उजाड़ प्रदेश से होकर चलते रहे जिसमें कहीं पानी नहीं मिला। वे मारा पहुंचकर भी मारा का पानी नहीं पी सके थे क्योंकि वह कड़वा था और इसलिए उस स्थान का नाम भी मारा पड़ा। लोग मूसा के विरुद्ध यह कहते हुए भुनभुनाने लगे, हम क्या पिएँ? उसने प्रभु की दुहाई दी। प्रभु ने उसे एक लकड़ी दिखाई। उसने उसे पानी में फेंका और वह पानी मीठा हो गया। प्रभु ने वहां उनके लिए आदेश निकाला और एक विधि बनाई। उसने वहां उनकी परीक्षा ली। उसने कहा, यदि तुम अपने प्रभु ईश्वर की वाणी ध्यान से सुनोगे और उसकी इच्छा पूरी करोगे, उसकी आज्ञाओं और सब विधियों का पालन करोगे, तो मैं वे बीमारियाँ तुम्हारे ऊपर नहीं ढाहूँगा जिन्हें मैंने मिस्रियों पर ढाही थी, क्योंकि मैं वह प्रभु हूँ जो तुम्हें स्वस्थ करता है। इसके बाद वे एलीम पहुंचे। वहां पानी के बारह सोते और खजूर के सत्तर वृक्ष थे। उन्होंने वहीं पानी के पास अपना पड़ाव डाला। हम देखते हैं इस घटना में कि जब इसराइली शूर नामक जंगल में पहुंचे तब वो कुड़कुड़ाने लगे मूसा के विरुद्ध।
कि अब इस जंगल में हम क्या पिएंगे, हम क्या करेंगे, शायद मूसा हमें यहाँ मारने के लिए ले आया है, इससे अच्छे इससे भले तो हम मिस्र में ही थे। वो लोग ऐसा सोचने लगे। लेकिन ऐसा सोचने के पीछे का उनका कारण क्या था? उनका कारण ये था कि तीन दिन से उन्हें पानी का कोई सोता नहीं मिला था शूर नामक जंगल में, और जब मिला भी तो जिस स्थान में उन्हें पानी मिला वो पानी खारा और कड़वा था, और इसीलिए उस जगह का नाम उन्होंने मारा रख दिया। तब ऐसा हुआ कि लोगों का विरोध सहने के बाद, लोगों की बातें सुनने के बाद मूसा ने परमेश्वर की दुहाई दी और परमेश्वर ने उसे एक लकड़ी दिखाई और परमेश्वर ने कहा कि इसे पानी में डाल, और जब उसने उसे पानी में डाला तब वो खारा और कड़वा पानी मीठा हो गया था। सबसे पहली वजह तो ये हो गई इसराइलियों के कुड़कुड़ाने की कि उन्हें तीन दिन से पानी का कोई सोता नहीं मिला था। लेकिन इसके पीछे की भी एक वजह है, इस सोच के पीछे की, कि वो चिंता में क्यों आए। वो चिंता में इसीलिए आए क्योंकि उनकी आंखें परमेश्वर से हट गई थी, उनका ध्यान परमेश्वर से हट गया था। जंगल को देखकर, मरुभूमि को देखकर, डेजर्ट को देखकर कि अब इस जंगल में हम इस डेजर्ट में कैसे रहेंगे, कैसे जिएंगे, कैसे हम उस प्रदेश तक पहुंचेंगे, वो चिंताएं उन पर हावी होने लगी थी। अभी तीन दिन ही हुए थे उन्हें मिस्र से निकले हुए, लेकिन वो लोग ये तक भूल गए कि परमेश्वर उन्हें मिस्र से अपनी बड़ी शक्ति के साथ कैसे छुड़ा लाया और परमेश्वर ने लाल समुद्र के पानी तक को सुखा दिया था, ये तक वो लोग भूल गए थे। लेकिन जब मूसा ने प्रभु के कहने के अनुसार उस लकड़ी को पानी में डाला तब वो पानी मीठा हो गया था और हर किसी ने उस पानी के सोते में से पानी को पिया भी। अब अगर पुराने नियम के इस कॉन्टेक्स्ट को हम नए नियम के साथ रिलेट करते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो लकड़ी है जिसे मूसा ने पानी में डाला, ये सीधे सीधे प्रभु यीशु मसीह की क्रूस की ओर संकेत करती है। क्योंकि हम देखते हैं कि पुराने विधान में जब मूसा ने उस लकड़ी को पानी में डाला तो पानी मीठा हो गया और इसराइली बच गए, क्योंकि तीन दिन से वो प्यासे थे। इसी तरह जब प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर अपनी जान दी तो वो क्रूस ही कारण बनी इस मानव जाति के बचाव की, इस मानव जाति के पापों की मुक्ति की, इस मानव जाति के उद्धार की। निर्गमन के ग्रंथ अध्याय पंद्रह उसकी 26 वर्स में हम जब पढ़ते हैं तब उसमें लिखा है, उसने कहा यदि तुम अपने प्रभु ईश्वर की वाणी ध्यान से सुनोगे और उसकी इच्छा पूरी करोगे, उसकी आज्ञाओं और सब विधियों का पालन करोगे, तो मैं वे बीमारियां तुम्हारे ऊपर नहीं ढाहूंगा जिन्हें मैंने मिस्रियों पर ढाही थी, क्योंकि मैं वह प्रभु हूं जो तुम्हें स्वस्थ करता है। जी हाँ, सचमुच हमारा परमेश्वर स्वस्थ करने वाला, चंगा करने वाला परमेश्वर है। वो हमें चंगा करता है हमारी बीमारियों से, हमारी आत्मिक बीमारियों से, हमारी ज़हनी बीमारियों से, हमारे पाप करने की इच्छा से हमें वो चंगा करता है।
और इसी तरह नए नियम में जब हम देखते हैं तो वो प्रभु यीशु मसीह की क्रूस ही है जो उस लकड़ी के साथ रिलेट हो रही है जिसे मूसा ने उस खारे या कड़वे पानी में डाला था और उसके डालने के बाद वो पानी मीठा हो गया। इसी तरह आज भी जब हम प्रभु यीशु मसीह पर और उनकी क्रूस पर विश्वास करते हैं और ये विश्वास करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ही उद्धार करता है और वो क्रूस कारण बनी हमारे उद्धार का, परमेश्वर पिता के इकलौते पुत्र के उस बलिदान के द्वारा जो उसने क्रूस पर दिया, तब हम भी बच जाते हैं। जैसे इस्राएली उस समय बच गए, उस तरह हम भी बच जाते हैं हमारे पापों से, हम भी चंगे हो जाते हैं हमारी बीमारियों से, हम भी छूट जाते हैं हमारे कर्ज़ों से, हम भी छूट जाते हैं हमारी चिंताओं से और कष्टों से। लेकिन एक और बात जो हम देखते हैं इस इंसिडेंस में, इस घटना में, वो ये है कि इस्राएली कुड़कुड़ा रहे थे उस पानी के लिए जो सिर्फ और सिर्फ शारीरिक प्यास को बुझा सकता था। लेकिन प्रभु यीशु मसीह जो कि हमारे जीवन का मीठा जल है, वो वायदा करते हैं हमें वो जल पिलाने का जिसे पीने के बाद कोई भी अनंत काल के लिए प्यासा नहीं होता। तो चलिए इस क्रिसमस प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु मसीह से, who is the sweet water of our life, जो हमारी ज़िंदगियों का मीठा जल है, मीठा पानी है, कि इस क्रिसमस के जश्न को मनाने से पहले वो हमारे जीवन में से हर एक कड़वेपन को दूर करे, हर एक पाप को, गुनाह को, हर एक उस कष्ट को दूर करे जो हमें उससे दूर करता है, ताकि हम प्रभु के जन्मदिन को, प्रभु के बर्थडे को, यानी कि क्रिसमस को आत्मिक रीति से तैयार होकर मना सकें। God bless you all.